क्वेश्चन है जी, सिक्स साइन के power four theta plus three cos के power four theta equals to two. तो आपको बताना है कि seven cosec power six theta plus eight cosec के पावर सिक्स थीटा का वन बाई थ्री आपको ज्ञात करना है। चलिए सबसे पहले आपको जान, यहाँ पर एक चीज़ आपको मालूम होना चाहिए कि sine square theta plus cos square theta equals to one होता है। One minus sine theta equals to होता है cos theta. Sine theta equals to क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन में hypotenuse, then cos theta equals to क्या होता है? बेस अपॉन में हाइपोटेनस। ये बेसिक चीज़ें ये आपको याद होनी चाहिए। क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। सिक्स साइन के power four theta plus three cos के power four theta equals to two दिया गया है। तो यहाँ पर सिक्स साइन के पावर फोर थीटा प्लस में थ्री कॉस के पावर फोर थीटा है, तो कॉस थीटा को हम क्या लिख सकते हैं? One minus sine theta, three हो जाएगा बाहर में वन माइनस साइन थीटा। अब यहाँ पर देखिए स्क्वायर है तो साइन थीटा का हम स्क्वायर लेते हैं, पूरा का स्क्वायर लेते हैं, यहाँ पर चार हो गया इक्वल्स टू टू। अब यहाँ से देखिए सिक्स साइन के पावर फोर थीटा प्लस में three one minus sine square का whole one minus sine square theta का अगर हम यहाँ से होल स्क्वायर करेंगे तो हमें क्या क्या देगा? ये देगा वन का स्क्वायर वन होगा, प्लस में साइन के पावर क्या देगा यहाँ पर फोर देगा, साइन के पावर फोर थीटा माइनस में टू इंटू ए भी होता है तो माइनस का टू इंटू यहाँ पर क्या देगा साइन स्क्वायर थीटा देगा, sine square theta equals to two, bracket close कर देते हैं। वापस से यहाँ पर देखिए सिक्स साइन के पावर फोर थीटा प्लस में थ्री थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा थ्री साइन के पावर फोर थीटा माइनस का सिक्स साइन स्क्वायर थीटा, ओ यहाँ पर थ्री छूट गया, पूरा लिख देते हैं। यहाँ से देखिए थ्री होगा वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस में फिर होगा यह थ्री साइन के पावर फोर थीटा माइनस का six sine square theta equals to two. देखिए यहाँ से क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया है, हम इसको ब्रेक करेंगे। सबसे पहले इसको हम शॉर्ट कर लेते हैं, सिक्स और प्लस तीन कितना होता है नौ साइन के पावर फोर थीटा माइनस में यहाँ पर है क्या सिक्स साइन स्क्वायर थीटा और ये प्लस में यहाँ पर थ्री, और यहाँ से इधर जब लेकर आएंगे टू को जब इधर लेकर आएंगे तो थ्री में से हम टू को माइनस करेंगे तो ये कितना हो जाएगा वन हो जाएगा, तो हो जाएगा प्लस का वन इक्वल्स टू जीरो। अब देखिए जब इसको हम ब्रेक करेंगे तो क्या लिख सकते हैं थ्री, इतना सारा चीज़ तो आना चाहिए, अब स्टेप बाय स्टेप ब्रेक करेंगे तो काफ़ी टाइम लगेगा। Three sine square theta minus का वन का हम क्या कर, कर, कर देंगे स्क्वायर इक्वल्स टू जीरो। तो यहाँ से मैं साइन थीटा इक्वल्स टू क्या निकल के आएगा Sine theta equals to क्या निकल जाएगा, वन अपॉन में रूट थ्री निकल के आएगा क्या, और वन अपॉन में रूट थ्री। अभी हमने बताया कि साइन थीटा इक्वल्स टू क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस होता है। अगर ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है, तो यहाँ से आप देखिए हाइपोटेनस हमारा क्या हो जाए, sorry sine theta equals to क्या हमने बताया कि परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस होता है। तो यहाँ पर देखिए ये रूट थ्री हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, तो बेस हमारा कितना हो जाएगा, रूट टू हो जाएगा। यहाँ से देखिए cosec थीटा क्या निकल के आएगा, cosec थीटा इक्वल्स टू क्या होता है, हाइपोटेनस अपॉन में परपेंडिकुलर। हाइपोटेनस कितना है, रूट थ्री है, परपेंडिकुलर कितना है, वन है। तो यहाँ से cosec थीटा निकल के कितना आएगा, cosec थीटा ये रूट थ्री निकल के आएगा। सेक थीटा क्या होता है, जस्ट कॉस का अपोजिट होता है, तो हाइपोटेनस अपॉन में बेस, हाइपोटेनस कितना है, हाइपोटेनस रूट थ्री है, बेस कितना हो जाएगा आपका, बेस हो जाएगा रूट टू। तो कॉस थीटा, cosec थीटा और सेक थीटा हमें निकल के आ गया। चलिए अब पुट कर देते हैं वैल्यू को, सेवन इंटू रूट थ्री का हम पावर सिक्स करेंगे तो क्या निकल के देगा हमें, सत्ताईस निकल के देगा, प्लस में एट है, एट हम यहाँ से लिख देते हैं, सेक सिक्स है, sec six root three upon में रूट टू है, तो रूट थ्री का हम सिक्स करेंगे तो कितना निकल देगा, ये सत्ताईस देगा, और रूट टू कितना देगा, ये आठ देगा, सत्ताईस बटा में हो जाएगा ये आठ, और पूरे का वन बाई थ्री है। अब यहाँ से देखिए आठ से आठ ये कैंसिल आउट हो जाएगा, सत्ताईस और जब हम सत्ताईस में और सात से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमें कितना देगा, सत्ताईस में सात से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमें देगा सात दूनी चौदह और चार अठारह, प्लस में सत्ताईस हो जाएगा ये, ठीक है। चलिए इसको हम ऐड कर लेते हैं। जब ऐड करेंगे तो नौ सात सोलह हो जाएगा, आठ दो दस एक ग्यारह और एक एक दो, दो सौ सोलह, दो सोलह का वन बाई थ्री कितना निकल के आएगा हमें सिक्स देगा, क्योंकि सिक्स का किया होता है क्यू होता है कितना दो सौ सोलह, और वन बाई थ्री है तो इसका मतलब क्या है क्यूब रूट ऑफ दो सौ सोलह, दो सौ सोलह का क्यूब रूट कितना देगा सिक्स देगा, तो यही आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी।